बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बन रहा Aloo Gosht Ka Salan, तो जितना बहुत ही मज़ेदार सा Aloo Gosht Ka Salan की recipe आप लोगों से शेयर करेंगे। Recipe आप लोगों ने पूरी वॉच करनी, कोई भी स्टेप इसका मिस नहीं करना। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ले ली, इसमें डालेंगे 750 ग्राम गोश्त डाल दिया मैंने। साथ ही शामिल करेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, दो से तीन छोटी वाली हरी मिर्चें बारीक बारीक कट करके मैंने साथ ही ये भी ऐड कर दी हैं। इसी के साथ शामिल कर देंगे तीन मीडियम साइज़ के प्याज़ों को मैंने ब्राउन कर लिया था, पहले से पड़े हुए थे मेरे पास, मैंने ये शामिल कर दिए हैं। तकरीबन आधा कप से थोड़े से कम है। डेढ़ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून जाएगी इसमें पिसी हुई लाल मिर्च, साथ ही शामिल करेंगे वन टेबल स्पून भुना हुआ कुटा हुआ धनिया, साथ ही शामिल करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक ऐड कर दिए। वन टीस्पून साबुत गर्म मसाला शामिल करेंगे, जिसमें दालचीनी की स्टिक, दो तीन लौंग, तीन चार काली मिर्च और एक बड़ी इलायची भी थी। अब इसी के साथ मैंने दो गिलास पानी डाल के चम्मच ला के अच्छी तरह मिक्स कर लिया सारी चीज़ों को। अब इसे ढक के मैं पकने के लिए रख दूँगी कम से कम पैंतीस से चालीस मिनट के लिए। तो देखिए माशाल्लाह से चालीस मिनट हो गए इसे पकते हुए, गोश्त अच्छी तरह गल गया है और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं, सब मसाला इसमें अच्छे से पक गया है। अब क्या करेंगे, भूनते भूनते जो टमाटरों को मैंने दो दो पीसेस करके डाले थे, इसके छिलके उतार के लहदा कर देंगे, क्योंकि जब शोरबे वाले सालन के ऊपर छिलके तैरते हुए आते हैं तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो सारे मैंने छिलके उतार के लहदा कर दिए हैं। अब हाई फ्लेम पे सालन को मैं भून रही हूँ। अब इसमें यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी ऑयल, काफ़ी हद तक इसका पानी खुश्क हो गया है। आधा कप ऑयल ऐड करेंगे और अच्छी तरह इसकी भुनाई करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो देखिए माशाल्लाह भुन भुन के कितना अच्छा सा सालन की शक्ल आ गई है हमारे की। अब मैं क्या करूँगी, इसमें शामिल करूँगी आलू, जो कि मेरे पास तीन मीडियम साइज़ के थे, चार चार पीसेस करके मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। डालने के बाद फिर से तीन से चार मिनट के लिए इसकी भुनाई करेंगे। देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी तरह मैंने सालन को भून लिया है। अब क्या करेंगे, इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। जब भी गोश्त बीफ वगैरह या मटन बनाएं तो गर्म पानी ही भूनने के बाद डाला करें, वरना गोश्त सख्त हो जाता है हमारा, फिर से चिड़ा हो जाता है। तो देखिए पानी मैंने दो से तीन गिलास के लिए करीब डाल दिया है। ढक के पकाएंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं अब इसको। माशाल्लाह से बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। सालन हमारा तकरीबन तैयार है। चम्मच ला के एक दफ़ा मैंने मिक्स कर दिया। अब इसमें डालेंगे साब पिसा हुआ गरम मसाला वन टेबल स्पून, कसूरी मेथी वन टीस्पून, दो से तीन टेबल स्पून बारीक कटा हरा धनिया। डालने के बाद हल्के हाथ से एक दफ़ा चम्मच चला देंगे। तो ये बिल्कुल एंड में डालने के बाद बहुत ही इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। ढक के रखेंगे कम से कम दम पे से पाँच मिनट के लिए हल्की आंच पे, ताकि अच्छा सा खुशबू आ जाए सारे मसालों की। तो देखिए माशाल्लाह से पाँच मिनट बाद मैंने ढक्कन खोल दिया। बहुत ही मज़ेदार सा हमारा सालन बन के तैयार हो गया। आप इसे ज़ीरा राइस के साथ, तंदूर की रोटी के साथ, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत मज़े का ये बना है। तो चलिए मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह से लुकिंग वाइज देखें कितना मज़े का लग रहा है। तो आप लोग recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Recipe पसंद है दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी recipe कैसे बनी। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली recipe के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।